पिछ गई है चुनावी श्यत्रंज के बिसा कौन होगा तुरूप का एकका कौन बनेगा सियासत का बाद्शा किसका पलरा होगा ठारी किसके राज तिलक की है तैयारी चौबीस का रण कुम लोकसुआ चुनाव के समर में दो चरणों की परिक्षा पूरी हो चुकी है देश के सबसे बड़े राज्य की टोटल 16 सीटों पर 19 और 26 अपरेल को मदान हुआ अब यूपी में 64 सीटों पर वोटिंग होना बाकी है फिलहाल बारी तीसरे रण युदकी है जोगी साथ मई को है इस चरण में प्रदेश की बीजेपी सरकार के कई मंत्रियों की साख दाओं पर लगी है तीसरे चरण के दोरान योगी सरकार के मंत्री जैवीर सिंग का सबसे बड़ा टेस्ट होने वाला है क्योंकि वो मैंपुरी से चुनाव लड़ रहे है जहां उनका मुकाबला अखलिश यादव की पत्नी डिमपल यादव से है और मैंपुरी समाजवादी पार्टी का गड़ है सपाव 1996 से इस सीट पर कभी चुनाव नहीं हारी वहीं बीजेपी सांसद और केंद्रिय मंत्री स्पी सिंग बगेल को भी इसी चरण में अगरी परिक्षा देनी है दरसल स्पी सिंग बगेल को बीजेपी ने फिर से आगरा से खड़ा किया है उनके खलाव सपा ने सुरेश चंद्र, करदव और बसपा ने पूजाम रोही को मिदवार बनाया है योगी सरकार के एक और मंत्री अनूव वालमी की हात्रस सीट से बीजेपी का नेतरत्व कर रहे है उनका मुकाबला सपा के जसवीर वालमी की और बीएसपी के हेम बाबू धनगर से है इसके अलावा फतेफुर सीकरी सीट पर भी तीसरे चरण में वोट डाले जाएंगे इस इलागे की आगरा ग्रामीर सीट से मंत्री बेबी रानी मौरे विधायक है आगरा सीट पर चुना होने की वज़ा से मंत्री योगेंद्र उपाध्याय की कड़ी परिक्चा होगी क्योंकि वो आगरा दक्षिन विधान सबा सीट से विधायक है मंत्री धर्मवीर प्रचापती की साख भी आगरा सीट से जुड़ी होई है वो यहीं के रहने वाले हैं तीसरे फेज में आवला सीट पर भी वोटिंग होगी और आवला विधान सबा सीट से विधायक के अलावा राज्य सरकार के मंत्री धर्मपाल सिंग के लिए भी सीट एहम है वहीं संबल सीट की चंदोसी सीट से गुलावी देवी विधायक है जो सरकार में मंत्री भी है जबकि बरेली विधान सबा सीट से विधायक और योगी सरकार के मंत्री डॉक्टर अरुन्ज अकसेना के लिए ये किसी अगनी परिक्षा से कम नहीं है बता दें कि यूपी में तीसरे चरण में दस लोकसबा सीटों पर चुना होगा यानि कि साथ मई के दिन योगी सरकार के दिगज मंत्यों की किसमत ईवियम में कैद हो जाएगी जिसका फैसला चार जुन को होगा